दोस्तों, मैं अनिता आज बात करेंगे मिशन चंद्रयान की, तो चलिए विस्तार से जानते हैं। जिस चंद्रमा को हम दूर से देखते हैं, उसमें अब भारत का Chandrayaan-3 मिशन भेजा जा रहा है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का बहुप्रतीक्षित मिशन शुक्रवार को को दो बजकर पैंतालीस मिनट पर लॉन्च कर दिया गया था। अगर सब कुछ योजना के अनुसार हुआ तो 23 या 24 अगस्त को चंद्रमा पर उतरेगा। इसका उद्देश्य चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित लैंडिंग का है। अमेरिका के नील आर्मस्ट्रॉन्ग चंद्रमा पर उतरने वाले पहले व्यक्ति थे। उसके बाद से गैरमानव मिशनों की होड़ सी लग गई। पृथ्वी और ब्रह्मांड के इतिहास का अध्ययन करने के लिए चंद्रमा वैज्ञानिकों का एक लक्ष्य बन चुका है। यह मिशन भारत को अमेरिका, रूस और चीन के बाद चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का चौथा देश बना देगा। भारत का यह मिशन चंद्रयान 2 की क्रैश लैंडिंग के 4 साल बाद भेजा जा रहा है। Chandrayaan-3 मिशन सफल होता है तो अंतरिक्ष के क्षेत्र में ये भारत की एक और बड़ी कामयाबी होगी। इस बीच जानना जरूरी है कि Chandrayaan-3 मिशन क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, आखिर चंद्रमा पर खोज क्यों की जा रही है, चंद्र मिशनों से मनुष्यों को क्या हासिल होगा। इसरो के मुताबिक Chandrayaan-3 मिशन चंद्रयान 2 का ही अगला चरण है, जो चंद्रमा की सतह पर उतरेगा और परीक्षण करेगा। इसमें एक प्रणोदन मॉड्यूल, एक लैंडर और एक रोवर होगा। Chandrayaan-3 का फोकस चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित लैंड करने पर है। मिशन की सफलता के लिए नए उपकरण बनाए गए हैं। एल्गोरिदम को बेहतर किया गया है। जिन वजहों से चंद्रयान 2 मिशन चंद्रमा की सतह नहीं उतर पाया था, उन पर फोकस किया गया है। बुधवार को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में Chandrayaan-3 युक्त एनकैप्सुलेटेड असेंबली को LVM3 के साथ जोड़ा गया गया। Chandrayaan-3 को मिलाकर अकेले भारत के ही 3 चंद्र मिशन हो जाएंगे। हालांकि इसके अलावा भी दुनिया की तमाम राष्ट्रीय और निजी अंतरिक्ष एजेंसियां lunar मिशन है या भेजने की तैयारी में हैं। इन मिशनों को अपेक्षित सफलता नहीं मिल पाई है। यही कारण है कि आज भी चंद्रमा पर खोज एक चुनौती मानी जाती है। 1969 में नील आर्मस्ट्रांग अमेरिका के अपोलो 11 मिशन के दौरान चंद्रमा पर चलने वाले पहले व्यक्ति थे। इस ऐतिहासिक मिशन के दशकों बाद भी चंद्रमा का पता लगाना मनुष्य के लिए महत्वपूर्ण हो गया। विशेषज्ञों का कहना है कि जब पृथ्वी और ब्रह्मांड के इतिहास का अध्ययन करने की बात आती है तो चंद्रमा एक खजाना है। चंद्रमा पर मिशन भेजने के उद्देश्यों को लेकर नासा की वेबसाइट कहती है कि चंद्रमा पृथ्वी से बना है और यहाँ पृथ्वी के प्रारंभिक इतिहास के साक्ष्य मौजूद हैं। हालांकि पृथ्वी पर ये साक्ष्य भूगर्भिक प्रक्रियाओं की वजह से मिट चुके हैं।
नासा के मुताबिक चंद्रमा वैज्ञानिकों को प्रारंभिक पृथ्वी के नए दृष्टिकोण प्रदान करेगा। पृथ्वी चंद्रमा प्रणाली और सौर मंडल कैसे बने और विकसित हुए जैसे सवालों के जवाब वैज्ञानिकों मिल सकते हैं। इसके साथ ही पृथ्वी के इतिहास और संभवतः भविष्य को प्रभावित करने में क्षुद्रग्रह प्रभावों की भूमिका के बारे में भी पता लगाया जा सकता है। अमेरिकी एजेंसी की माने तो चंद्रमा अनेक रोमांचक इंजीनियरिंग चुनौतियां पेश करता है। यह जोखिमों को कम करने और भविष्य के मिशनों की उत्पादकता बढ़ाने के लिए प्रौद्योगिकियों, उड़ान क्षमताओं, जीवन समर्थन प्रणालियों और शोध तकनीकों का परीक्षण करने के लिए एक उत्कृष्ट जगह है।
है और संभावनाएं भी। अंतरिक्ष का विस्तार कितना है और कहाँ तक है, ये इंसान की किसी किताब में दर्ज नहीं है। लेकिन अगर अंतरिक्ष के विस्तार की खोज करनी है, नई संभावनाओं को तलाशना है, तो अंतरिक्ष की गहराइयों में छिपी संभावनाओं की तलाश में सबसे पहला पड़ाव है चंद्रमा। यहाँ एक सवाल हर किसी के मन में जरूर उठ रहा होगा कि आखिर चांद ही क्यों? चंद्रयान का मकसद क्या है? कोशिश इन रहस्यों से पर्दा उठाने की है। चांद पर ऐसा क्या है जिसके बारे में हमारे पास ठोस जानकारी नहीं है? ऐसे में इसरो की नजर अब चांद की सतह में छिपे उन रहस्यों से पर्दा उठाने की है जिनके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। चंद्रयान के साथ जा रहा रोवर इसी रहस्य को खोज लेगा। अब यहाँ समझिए कि चांद की सतह पर उतरने वाला रोवर क्या करेगा। रोवर चांद की सतह की तस्वीरें भेजेगा, चांद की मिट्टी की जांच करेगा, चांद के वातावरण की रिपोर्ट देगा, चांद का केमिकल विश्लेषण करेगा, चांद पर मौजूद मिनरल्स खोजेगा। ये भी तलाश करेंगे कि क्या चांद में पानी का कोई अंश है। खास बात यह है कि अगर लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग होती है तो फिर अंतरिक्ष में पहुंच के लिहाज से वैश्विक मंच पर भारत की साख बढ़ेगी। यही नहीं, अरबों डॉलर के अंतरिक्ष बाजार में भारत की उपस्थिति पहले के मुकाबले कई ज्यादा मजबूत होगी। ऐसे में भारत के लिए चंद्रमा की अहमियत कहीं ज्यादा बढ़ जाती है। चंद्रमा पर पहुंचने से सारे मंडल को समझने में मदद मिलेगी। बड़े लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए चंद्रमा सबसे उपयुक्त जगह है। चंद्रमा पर कई तरह के मिनरल्स मिलने की संभावना है। अंतरिक्ष में खोज के लिए स्टेशन विकसित किया जा सकता है। खैर, भारत के स्पेस साइंटिस्ट की ये कोशिश है कि इस मिशन में सबसे पहले सॉफ्ट लैंडिंग हो, रिटर्न मिशन सक्सेसफुल हो, सैंपल कलेक्शन हो सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन इस मिशन को आप।